शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। प्रतिदिन शहर में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ रहा है। शहर में सतरंजीपुरा और बांग्लादेश ये दोनों कोरोना के हॉटस्पॉट बने हुए थे। अब आने वाले दिनों में शहर का नया हॉटस्पॉट शहर का सेंट्रल जेल बन सकता है, ऐसा लग रहा है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। हमारे संवाददाता संजय मिरे की इस रिपोर्ट पर डालते हैं एक नजर।
कोरोना मरीजों की हर दिन बढ़ती संख्या सिटी के लिए चिंता का विषय बनी हुई है। जब तक मरीजों की संख्या में कमी नहीं आएगी, तब तक लॉकडाउन में भी राहत नहीं मिलेगी। हालात यह है कि कोरोना की चेन टूटने का नाम ही नहीं ले रही और 45 नए मरीज मिले हैं। इनमें सेंट्रल जेल के 12 लोगों का समावेश रहा। सेंट्रल जेल से अब तक के सौ के आसपास अधिक कर्मचारी अधिकारियों की रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। यह पहले तय हो गया था कि लॉकडाउन में राहत के बाद मरीजों की संख्या बढ़ेगी, क्योंकि लोगों का घर से निकलने से लेकर अब अपने काम पर जाना शुरू हो गया। संपर्क बढ़ने से ही कोरोना की चेन बढ़ती जा रही है। सेंट्रल जेल के साथ ही हिंगना, काटोल, रविनगर, पीडब्ल्यूडी क्वार्टर के लोगों का समावेश रहा। अधिकांश मरीजों की स्थिति सामान्य होने के बाद 10 दिन के भीतर छुट्टी दी जा रही है। केवल गंभीर मरीजों को ही और सात दिनों तक रखा जा रहा है। जो मरीजों को पहले से ही अन्य बीमारियों से पीड़ित है, उन लोगों में लक्षण देखे जा रहे हैं। फिर भी nagpur में कुल मिलाकर रिकवरी रेट अन्य शहरों की तुलना में अधिक है। इसी बीच मेयो और मेडिकल से अब तक के कुल चौदह लोगों को छुट्टी दी गई। nagpur के सेंट्रल जेल में कोरोना पॉजिटिव की संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है। अब तक के सौ के आसपास जेल पुलिस अधिकारी कैदी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। पॉजिटिव पाए गए लोगों के परिवार वालों को पुलिस क्वार्टर में क्वारंटाइन किया गया है। हर दिन बढ़ रही मरीजों की संख्या से और सौ के आसपास कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने से कोरोना की चेन टूटने का नाम ही नहीं ले रही है।
इस समय में INBCN की टीम nagpur के सेंट्रल जेल के पास है। आप देख सकते हैं कि मेरी बाईं ओर सेंट्रल जेल है और इसी सेंट्रल जेल में से तीन दिन पहले में एक जेल कर्मी पॉजिटिव आया गया था, जिसके चलते जैसे ही जेल का कर्मी पॉजिटिव आया गया और यहाँ पे 21 लोगों को क्वारंटाइन किया गया था। 21 लोग जब क्वारंटाइन हुए तो उनमें से 8 लोग पॉजिटिव पाए गए और एक सौ सत्तावन लोगों को भी क्वारंटाइन किया गया बाद में, जिसमें से 44 लोग पॉजिटिव आए थे। और अब कुछ दिन पहले में ही 300 लोगों को और क्वारंटाइन किया गया था, जिसमें से 30 लोग पाए गए हैं, पॉजिटिव आए हुए हैं और बाकी की रिपोर्ट अभी भी आना बाकी है। अब देखना ये होगा nagpur के सेंट्रल जेल से और भी ये आंकड़ा बढ़ता है या निगेटिव आता है, ये कहना अभी हाल फिलहाल में संभव नहीं है। लेकिन एक बात है कि nagpur सेंट्रल जेल से कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जो 100 के आसपास बताया जा सकता है। nagpur के सेंट्रल जेल से कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN News, nagpur।